लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में दलित युवती के साथ हुए उत्पीड़न पर योगी सरकार ने सख्त कदम उठाया है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तुरंत कार्रवाई करते हुए सभी आरोपियों पर एनएसए लगाने के निर्देश दिए हैं। इस पूरे मामले में थाना अध्यक्ष महाराजगंज को सस्पेंड कर दिया गया है। योगी सरकार के द्वारा उठाए गए इस कदम की बहुजन समाज पार्टी की मुखिया मायावती ने जमकर सराहना की है। मायावती ने कहा कि मुख्यमंत्री देर से आए पर दुरुस्त आए। इसके साथ ही मायावती ने योगी सरकार को सलाह दी है कि अपराध करने वाले हर व्यक्ति के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। दरअसल बसपा सुप्रीमो मायावती ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से तीन ट्वीट किए। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, यूपी में चाहे आजमगढ़, कानपुर या अन्य किसी भी जिले में खासकर दलित बहन बेटी के साथ हुए उत्पीड़न का मामला हो या फिर अन्य किसी भी जाति व धर्म की बहन बेटी के साथ हुए उत्पीड़न का मामला हो, उसकी जितनी भी निंदा की जाए वह कम है। साथ ही चाहे इसके दोषी किसी भी धर्म, जाति व पार्टी के बड़े से बड़े नेता व कितने भी प्रभावशाली व्यक्ति क्यों ना हो, उनके विरुद्ध तुरंत व सख्त कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। बहुजन समाज पार्टी का यह कहना व सलाह भी है। मायावती ने आगे लिखा कि खासकर अभी हाल ही में आजमगढ़ में दलित बेटी के साथ हुए उत्पीड़न के मामले में कार्रवाई को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री देर आए पर दुरुस्त आए, यह अच्छी बात है, लेकिन बहन बेटियों के मामले में कार्रवाई आगे भी तुरंत व समय से होनी चाहिए तो यह बेहतर होगा।